नमस्कार दोस्तों, manbhawan kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे kamal khaja। आइए देखिए kamal khaja कैसे बनाते हैं। kamal khaja बनाने के लिए हम लिए हैं एक कप मैदा, उसमें मिलाएंगे इलायची पाउडर, छोटे चम्मच से हाफ चम्मच बेकिंग सोडा, हाफ चम्मच नमक, सबको मिला लेंगे। अब इसमें मिलाएंगे दो बड़े चम्मच रिफाइंड तेल। इसको हाथ से अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसे अच्छी तरह से मसल मसल के मिला लेंगे, फिर इस तरह से आपका बंधने लगेगा। अब हम इनमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एक डो तैयार करेंगे। डो तैयार हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा इस तरह से रिफाइंड तेल लगा करके पाँच मिनट ढक करके रखेंगे। तब तक हम चीनी तैयार कर लेते हैं। kamal khaja के लिए हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो इसमें हम लिए हैं एक कटोरी चीनी, कटोरी के नाप से ही हम डालेंगे एक कटोरी, डेढ़ कटोरी पानी डालेंगे। चीनी में उबाल आ गया है। अब इसमें हम एक छोटा सा नींबू का टुकड़ा डाल देंगे। चाशनी तैयार हो गया है। अब इसमें हम जो नींबू का टुकड़ा डाले हैं इसको बाहर कर लेंगे।
ये देखिए, हाथ में चिप चिप फील होने लगता है। चाशनी तैयार हो गया है। इसमें हम थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे, इससे कलर सुंदर आ जाता है। ये ऑप्शनली है, आप इच्छा है तो डालिए, नहीं तो नहीं डालिए। अब हम स्वाद के लिए थोड़ा सा वेनिला एसेंस डालेंगे। चाशनी तैयार हो गया है। ये देखिए, हाथ में भी चिप चिप फील होने लगता है। थोड़ा गाढ़ी चाशनी रहता है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। हो गया है। अब इसके पतला बेल लेंगे। हम इसको इतना पतला बेले हैं, ये देखिए, इसे गोल गोल इस तरह से लेकर के गोल गोल कट कर लेंगे। इसमें सीधा ऐसे पानी लगाएंगे इस तरह से, इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। फिर इसमें ऐसे सीधा पानी लगा देंगे। इसको भी इसी तरह से लगाएंगे, फोल्ड करेंगे, इसके ऊपर चिपकाएंगे।
हमें तीन चिपका लिए हैं। इसको एक चम्मच लेकर के इस तरह से बीचों बीच दबाएंगे। दूसरी साइड में भी इस तरह से दबाएंगे। ये जो पार्ट है इसको ऐसे दबा देंगे, इधर भी थोड़ा ऐसे दबा देंगे। ये दोनों को एक साथ। ये देखिए तैयार हो गया है। एक कमल का आकार ले लेता है। इसी तरह से हम हम सारे करके तैयार कर लिए हैं कमल। अब हम इसको डीप फ्राई कर लेंगे, तल लेंगे। हम एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिए हैं। अब इसमें एक एक करके डालेंगे। साथ ज़्यादा नहीं डालें, वो तलने में स्पेस चाहिए, इसलिए स्पेस के अनुसार ही डालें। चम्मच से इस तरह से ऊपर से इसका डालते रहेंगे रिफाइंड। इसको अब दूसरे तरफ पलट देंगे। ये हल्का गोल्डन कलर हो जाए फिर इसको निकाल देंगे। इसे हाई फ्लेम पर नहीं तलें, मीडियम पर ही तलना है।
चाशनी थोड़ा गर्म रहे उसी में हम डालेंगे। और दस से पंद्रह सेकेंड डाल करके इसको निकाल लेंगे। चाशनी अच्छा से डूब जाना चाहिए चाशनी में। बहुत आसानी से बनने वाला kamal khaja mithai तैयार हो गया। आप भी अपने घर में ट्राई कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।